हेलो दोस्तों, आप सबों का स्वागत है आज के इस वीडियो में और मेरे यूट्यूब चैनल में भी आपका स्वागत है। तो आप सभी को कैसे हैं? आशा करते हैं आप लोग अपने अपने घरों में सुरक्षित होंगे और अपना ध्यान दे रहे होंगे। तो आज का जो वीडियो है हमारे लिए बहुत ही गौरव करने वाली बात है कि हम एक भारत देश में रहते हैं और हमारी जो कला संस्कृति जो है पूरे विश्व में काफ़ी विख्यात है। तो आज का जो वीडियो है इसी से संबंधित है। जैसा आप सभी को देख रहे हैं, यहाँ पे एक मंदिर का चित्र लगाया गया है और ये जो मंदिर है वो हमारे देश के कर्नाटक राज्य की एक होयसल नामक जगह का यह एक मंदिर है, जिसका नाम कहते हैं पवित्र मंदिर का समूह। ठीक है, ये जो है होयसल मंदिर है, जिसको होयसल मंदिर भी कहते हैं और इसको यूनेस्को ने धरोहर घोषित किया है। विश्व का धरोहर के रूप में इसको घोषित किया है। हेरिटेज सिटी, माफ कीजिएगा, हेरिटेज स्थल के रूप में इसको स्थापित किया है। और ये जो मंदिर है वो भारत का बयालीसवां ऐसा धरोहर है जिसको यूनेस्को ने हेरिटेज साइट घोषित किया है। और ये हमारे लिए काफ़ी गौरव करने वाली बात है कि हमारे देश में लगभग कुल मिलाकर के बयालीस ऐसे स्थल हैं जिसको यूनेस्को ने हेरिटेज स्थल घोषित किया है, जो हम सबों के लिए काफ़ी गौरव करने वाली बात है। जैसा अभी ये वर्तमान में ये आपका होयसल हो गया और पश्चिम बंगाल का शांति निकेतन जो है उसको भी यूनेस्को ने विरासत दो आपका धरोहर है उसको घोषित किया है। तो इसी से संबंधित है आज का वीडियो। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। तो जैसा आप सभी को देख रहे हैं कि भारत में अब बयालीस यूनेस्को धरोहर, शांति निकेतन और होयसल मंदिर भी सूची में शामिल है ना। तो ये सारी बातें हैं। तो यहीं पे जो हमारा भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण है, जो एएसआई कहते हैं, मतलब आर्कियोलॉजी सर्वे ऑफ इंडिया, तो उन्होंने कहा है कि जो कर्नाटक में जो होयसल के पवित्र मंदिर समूह है, यहाँ पे पवित्र मंदिर समूह कहने का मतलब यही है कि ये जो होयसल है वहाँ पे ये जो मंदिर है वो यहाँ पे एक समूह के रूप में एक मंदिर का यहाँ पे निर्माण किया गया है। मतलब इस परिसर में कुल मिलाकर तीन मंदिर हैं, इस कारण से इसे होयसल के पवित्र मंदिर का समूह कहा जाता है। तो, तो जो यूनेस्को है उन्होंने ही इस स्थल को विश्व धरोहर की सूची में शामिल किया गया है। और भारत में यूनेस्को विश्व धरोहर जो है स्थलों की संख्या अब बढ़कर बयालीस भी हो गई है। इससे पहले आपका चालीस था, लेकिन शांति निकेतन और आपका ये होयसल मंदिर को मिला करके अब हमारा जो विश्व धरोहर जो है वो बयालीस हो चुका है।
और इसी से एक दिन पहले संगठन ने पश्चिम बंगाल के शांति निकेतन को भी यूनेस्को का विश्व धरोहर की सूची में शामिल करने की घोषणा भी की है। मतलब ये तुरंत ही ये दोनों को विश्व धरोहर की सूची में शामिल किया गया है। तो चलिए अब हम लोग थोड़ी सी जानकारी लेते हैं होयसल मंदिर के इस इतिहास के बारे में। ये जो होयसल मंदिर है, इसकी स्थापना बारहवीं से तेरहवीं शताब्दी के बीच में कराया गया है और यह मंदिर जो है वो कला एवं साहित्य के संरक्षण माने जाते हैं। और ये जो मंदिर का जो निर्माण है वो होयसल राजवंश के राजाओं के द्वारा किया गया है। और यह जो होयसल नामक जो जगह है जहाँ पे यह मंदिर स्थित है, यह होयसल राजवंश की राजधानी के रूप में भी जाना जाता है। और इस जैसा मैंने पिछले स्लाइड में बताया कि ये जो पवित्र मंदिर का समूह है, तो इस मंदिर का जो समूह है तीन होयसला मंदिर को मिला करके इसे पवित्र मंदिर का समूह कहा जाता है। तो इसी मंदिर को तीन मंदिरों का जो समूह है उसको भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण मतलब एएसआई के द्वारा इसको संरक्षित स्मारक के रूप में रखा गया है। मतलब इसका जो देख रेख है, इस मंदिर का जो देख रेख किया जाता है वो भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग के माध्यम से इसका देख रेख किया जाता है। इनको सुरक्षित रखा गया है, संरक्षित रखा गया है इन स्मारकों को। इसलिए एएसआई इसका संरक्षण एवं रखरखाव करता है, जैसा भी मैंने आपको बताया। तो वहीं पे होयसल के पवित्र मंदिर समूह बेलोर, हलेडी, माफ कीजिएगा हलेबिड और सोमनाथपुरा में स्थित है। तो ये जो तीन मंदिर हैं ये सारे के सारे जिसको विश्व धरोहर घोषित किया गया है और इसका निर्माण आपका बारहवीं से तेरहवीं शताब्दी के बीच किया गया और इसका निर्माण आपका होयसला राजवंश के राजाओं के द्वारा किया गया। और ये भी कहा जाता है कि जो यह राजवंश है उसको कला और साहित्य का संरक्षण भी माना जाता है। मतलब होयसला राजवंश जो है उसको कला और संस्कृति से काफ़ी लगाव था। उनके राजाओं का आ, काम ये भी था कि जितने भी कला संस्कृति हैं उस क्षेत्र की, उसके राजवंश की, उसको संरक्षण प्रदान करना उनका काम ये भी था। और इसका जो संरक्षण है भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण एएसआई के द्वारा किया जाता है। और यह जो मंदिर है वो भगवान शिव को समर्पित होयसला मंदिर का, मतलब ये भगवान शिव को समर्पित है। यह जो मंदिर जो है वो आपका भगवान शिव को समर्पित है। और इसका निर्माण आपका 1155 ईस्वी में होयसल राजा के द्वारा काले शिष्ट पत्थर से बनवाया गया है। ये जो मंदिर का निर्माण है वो आपका काले शिष्ट पत्थर के द्वारा इसका निर्माण किया गया है। और इस मंदिर में हिंदू धर्म से संबंधित देवी देवताओं के चित्र मूर्तियों को उकारा भी गया है।
चलिए अब हम लोग देखते हैं इसके आर्किटेक्चर के बारे में। जैसे आप लोग यहाँ पे चित्र भी देख रहे हैं होयसला मंदिर का, ये आपका काले शिष्ट पत्थर से इसका निर्माण किया गया है और आपको देखने से ये प्रतीत हो रहा है कि ये जो मंदिर है काफ़ी आकर्षक है। इस पे कई कला संस्कृति को यहाँ पे दिखाने का काम किया गया है और इसका संरक्षण वर्तमान में एएसआई के माध्यम से किया जा रहा है। तो जैसा आप सबों को पता है कि ये मैंने आप सबों को बता चुका है कि ये जो मंदिर का निर्माण होयसला राजाओं के द्वारा किया गया और इस मंदिर में कई हिंदू और जैन मंदिरों का निर्माण किया है। ठीक है, ये राजाओं ने, होयसला राजा जो हैं वो कई हिंदू धर्म के, जैन धर्म के मंदिरों का भी निर्माण कराया है। और इस साम्राज्य के लोग कला और साहित्य के प्रेमी थे और होयसला राज का राजवंश जो है उसके शासन काल में कन्नड़ साहित्य के कई रत्न जैसे जन्ना, रुद्रभट्टा, हरिहरा और राघवंका को अपनी कलम से अमर साहित्य लिखने का मौका भी मिला था। मतलब ऐसे कई साहित्यकार जो थे, ठीक है, जो कई रत्न थे, रत्न किसको कहा जाता है, जो साहित्यकार होते हैं वो उन लोगों को ये मौका मिला था कि वे कन्नड़ साहित्य भी उन्होंने लिखा था इस शासनकाल के माध्यम से। तो इसके माध्यम से यही पता चलता है कि जो राजवंश है वो कितने कला प्रेमी हैं साहित्य को लेके और कला संस्कृति को लेके। और ये भी कहा जाता है कि वहाँ पे एक साहित्यकार है राघवंका, उन्होंने कन्नड़ साहित्य में शतपथी शैली में लिखना शुरू किया था, ठीक है, कन्नड़ साहित्य को, ठीक है। और उन्होंने हरिश हरिश्चंद्र काव्य की रचना भी उन्होंने की थी और ये कन्नड़ व्याकरण के नियमों का उल्लंघन करता था, लेकिन इसे क्लासिक कहा जाता था, ठीक है। तो ये सारी बातें हैं कला संस्कृति से संबंधित जो होयसला के राजवंश के द्वारा ये काम किया गया था। तो चलिए अब हम लोग बात करते हैं पश्चिम बंगाल के शांति निकेतन के बारे में, क्योंकि इस, इसे भी विश्व धरोहर के की श्रेणी में रखा गया है। जैसा आप यहाँ पे चित्र देख रहे हैं, ये है पश्चिम बंगाल का शांति निकेतन। और ये जो शांति निकेतन जो है वह पश्चिम बंगाल के बीरभूम जिले में स्थित है, ठीक है। और इस शांति निकेतन को ही यूनेस्को का वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में शामिल किया गया है। और इसका जो मतलब शामिल किया गया वो सऊदी अरब में रविवार को हुई वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी की बैठक के माध्यम से इसका, इसको शामिल किया गया है शांति निकेतन को, ठीक है।
और ये जो है आपका इकतालीसवां नंबर की सूची में है भारत में, जो विश्व धरोहर के रूप में इसको शामिल किया गया है। जैसा आप सबों को पता है कि ये जो शांति निकेतन है उसका निर्माण जो है वो रविंद्रनाथ टैगोर के पिता देवेंद्र नाथ टैगोर के द्वारा किया गया था, वो भी अठारह ईस्वी में, ठीक है। और ये जो निकेतन है, शांति निकेतन, वो एक आश्रम के तौर पे कार्य करता था। वहीं 1901 ईस्वी की बात है जिसमें रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा इसे प्राचीन भारत के गुरुकुल सिस्टम पर आधारित रेजिडेंशियल स्कूल और आर्ट सेंटर के रूप में इसको बदल दिया गया, क्योंकि आप सभी को पता है कि ये जो रविंद्रनाथ टैगोर जी हैं उनको साहित्य के प्रति, कला के प्रति कितना लगाव था, वो आप सभी कोई जानते हैं। तो इस कारण से इस जो आश्रम के रूप में उनके पिता ने बनाया था इस क्षेत्र को, इस बिल्डिंग को, अब उसको 1901 ईस्वी में उनके द्वारा, मतलब रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा इसको एक गुरुकुल सिस्टम पर आधारित एक रेसिडेंशियल स्कूल के रूप में इसको बदल दिया गया और इसमें एक आर्ट सेंटर के रूप में भी इसको निर्माण किया गया। वहीं पे टैगोर जो हैं, रविंद्रनाथ टैगोर जी हैं, वे 1921 ईस्वी में यहाँ विश्व भारती की स्थापना करते हैं इसी परिसर में, ठीक है। 1921 ईस्वी में विश्व भारती की स्थापना करते हैं, जिसे उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में सेंट्रल यूनिवर्सिटी और राष्ट्रीय महत्व का संस्थान घोषित कर दिया गया, ठीक है। और रविंद्रनाथ टैगोर ने अपने जीवन का लंबा समय यहीं पे उन्होंने बिताया था एकांत के समय में, ठीक है। तो ये सारी बातें हैं जो आप सबों को जानना अति आवश्यक है। तो इस तरह से हमारे लिए काफ़ी प्राउड वाली बात है कि हमारा जो ये आपका, हमारा जो राज्य, मतलब आपका बयालीस ऐसे अब हमारे देश के विश्व धरोहर में शामिल हो चुके हैं, विरासत में, धरोहर के विरासत में शामिल हो चुके हैं। तो वर्तमान में आपका जो इकतालीसवां नंबर का जो है वो आपका क्या हो गया, शांति निकेतन, ठीक है। शांति निकेतन वो कहाँ है आपका, पश्चिम बंगाल में, ठीक है, बीरभूम जिला में। और वहीं पे बयालीसवां पे आ गया आपका हायस, हायसल, है ना, हायसला, हायसला का मंदिर, जो आपका बयालीसवां विश्व धरोहर है हमारे देश का।
तो ये सारी बातें थी जो हम सबों को कति अति आवश्यक है जानना, क्योंकि हमें अपने धरोहर के बारे में हम सबों को ज्ञान रखना अति आवश्यक है। मैं कोशिश करूंगा कि विश्व धरोहर से संबंधित इसका एक अलग से मैं वीडियो बनाने का प्रयास करूंगा। तो ये सारी बातें हैं आज के इस टॉपिक में। जैसा आप सभी चित्र देख रहे हैं, ये आपका होयसला मंदिर है जो कर्नाटक में स्थित है और इसका निर्माण होयसला राजवंश के राजाओं के द्वारा कराया गया था। तो यही है आज का इस वीडियो। तो मैं इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करता हूँ। तो वीडियो आप सबों को कैसा लगा? वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा और जो नए हैं चैनल में वे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि वीडियो का हर एक नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच पाए। चलिए आज के इस वीडियो को मैं समाप्त करता हूं। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक अपना ध्यान दीजिए, सुरक्षित रहिए और सदा खुश रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।